हेलो जी नमस्ते, chhattisgarh rojgar news में आपका स्वागत है। मैं हूं विजय चौहान और आपके लिए लेकर के आ गए हैं परमानेंट sarkari naukri की एक नई नोटिफिकेशन। कार्यालय कलेक्टर भू अभिलेख शाखा जिला narayanpur छत्तीसगढ़ के अंतर्गत नई भर्ती के लिए नोटिफिकेशन का प्रकाशन किया गया है। भू अभिलेख शाखा जिला narayanpur के अंतर्गत तृतीय श्रेणी में sahayak grade 3 और patwari की भर्तियां की जाएंगी। इस पद की भर्ती के लिए महिला और पुरुष दोनों तरह के अभ्यर्थी 21 जून 2023 संध्या के 5 बजे तक पंजीकृत डाक के माध्यम से या फिर स्पीड पोस्ट के माध्यम से आवेदन प्रस्तुत कर पाएंगे। भू अभिलेख शाखा के अंतर्गत जिला narayanpur में तृतीय श्रेणी के अंतर्गत sahayak grade 3 की भर्ती होगी और patwari की भर्तियां यहां पर निकाली गई है, जिसके लिए उम्मीदवार पंजीकृत डाक या फिर स्पीड पोस्ट के माध्यम से 21 जून 2023 तक संध्या के 5 बजे तक जो है आवेदन प्रस्तुत कर पाएंगे। बात करें पदों के विवरणों के बारे में तो sahayak grade 3 की केवल एक पदों पर भर्तियां की जाएंगी। जो अभ्यर्थी sahayak grade 3 के पद के लिए आवेदन प्रस्तुत करेंगे उनको पे मैट्रिक लेवल 4 के आधार पर प्रतिमाह जो है वेतन दिया जाएगा। दूसरे नंबर की पद निकाली गई है patwari के लिए। जो अभ्यर्थी patwari के लिए आवेदन प्रस्तुत करेंगे उनको पे मैट्रिक लेवल 6 के आधार पर वेतन दिया जाएगा। टोटल 6 पदों पर जो है patwari की भर्तियां की जाएंगी। टोटल अगर भर्ती के बारे में बात करें तो 7 पदों पर जो है परमानेंट स्थायी भर्ती के लिए नोटिफिकेशन का प्रकाशन किया गया है, जिसमें sahayak grade 3 और patwari की भर्तियां की जाएंगी। वही बात करें रिक्त पदों की शैक्षणिक योग्यता के बारे में तो जो अभ्यर्थी sahayak grade 3 के पद के लिए आवेदन प्रस्तुत करेंगे उनके पास 12वीं कक्षा के बाद जो है कंप्यूटर की डिग्री होनी चाहिए और छत्तीसगढ़ या फिर मध्य प्रदेश शासन के अंतर्गत शीघ्र लेखन या फिर मुद्र लेखन परीक्षा उत्तीर्ण करने की जो है यहाँ पर डिग्री होनी चाहिए हिंदी या फिर अंग्रेजी सब्जेक्ट के अंतर्गत। वहीं दूसरी जो पद निकाली गई है patwari की, जिसमें 12वीं कक्षा के बाद जो है कंप्यूटर की डिग्री मांगी गई है और साथ ही साथ कंप्यूटर में जो है यहाँ पर डाटा एंट्री की जो गति है 5000 की डिप्रेशन की यहाँ पर होनी चाहिए, वे अभ्यर्थी जो है patwari के पद के लिए आवेदन प्रस्तुत कर पाएंगे। वहीं बात करें आवेदकों की उम्र सीमा के बारे में तो जो भी अभ्यर्थी इन पदों के लिए आवेदन प्रस्तुत करेंगे 1 जनवरी 2023 की स्थिति में आवेदकों की जो उम्र सीमा है 18 से लेकर के 35 वर्ष के बीच में होनी चाहिए। साथ ही साथ छत्तीसगढ़ शासन द्वारा आपको उम्र सीमा में जो है छूट यहाँ पर देखने को मिलेगा। जो अभ्यर्थी इसके लिए आवेदन प्रस्तुत करना चाहते हैं पंजीकृत डाक के माध्यम से या फिर स्पीड पोस्ट के माध्यम से आवेदन प्रस्तुत कर पाएंगे। वहीं बात करें इन पदों की चयन की प्रक्रिया के बारे में तो जो अभ्यर्थी sahayak grade 3 के पद के लिए जो है आवेदन प्रस्तुत करेंगे, यहाँ पर बता दें इनका, अ, जो 12वीं के प्राप्तांकों के आधार पर जो है 10 गुना अभ्यर्थी को कौशल परीक्षा जो है यहाँ पर लिया जाएगा और कौशल परीक्षा के आधार पर ही जो है चयन यहाँ पर किया जाएगा। कौशल परीक्षा में जो है 75 अंक जो है निर्धारित किए गए हैं, जिसमें से M S Word, M S Excel और एम एस पावर पॉइंट के जो है 25-25 अंक यहाँ पर निर्धारित किए गए हैं। साथ ही साथ कंप्यूटर टाइपिंग में सफल होने पर के आधार पर जो है यहाँ पर चयन किया जाएगा। तो जो अभ्यर्थी कौशल परीक्षा में शामिल होते हैं उनको जो है कंप्यूटर टाइपिंग जो है यहाँ पर करना होगा।
हिंदी टाइपिंग में पाँच हज़ार की डिप्रेशन यहाँ पर मांगी गई है। तो जो अभ्यर्थी sahayak grade 3 के पद के लिए आवेदन प्रस्तुत करेंगे उनका सबसे पहले कौशल परीक्षा लिया जाएगा और उसके बाद जो है यहाँ पर टाइपिंग स्पीड जांची जाएगी और उसी के आधार पर चयन किया जाएगा। वहीं दूसरे नंबर की जो पद निकाली गई है patwari की, तो patwari के लिए जी यहाँ पर आ, बता दें लिखित परीक्षा का जो है आयोजन यहाँ पर किया जाएगा। लिखित परीक्षा लिया जाएगा। लिखित परीक्षा जो है 100 अंकों की 100 वस्तुनिष्ठ प्रश्न जो है पूछे जाएंगे, जिसमें बात करें सिलेबस के बारे में तो भारत एवं छत्तीसगढ़ का सामान्य ज्ञान पूछा जाएगा, सामान्य विज्ञान, सामान्य गणित के प्रश्न जो है पूछे जाएंगे और यहाँ पर बता दें लिखित परीक्षा के आधार पर patwari का जो है चयन किया जाएगा। जो भी उम्मीदवार इसके लिए आवेदन प्रस्तुत करना चाहते हैं, यहाँ पर आवेदन पत्र के प्रारूप के बारे में जानकारी दिया गया है। sahayak grade 3 और patwari के पद के लिए जिला narayanpur के महिला और पुरुष दोनों तरह के अभ्यर्थी जो आवेदन प्रस्तुत कर पाएंगे। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, जहां से जुड़ करके आप आवेदन पत्र के प्रारूप को डाउनलोड कर पाएंगे और इस आवेदन पत्र के प्रारूप में मांगी गई जानकारी को अच्छे से भर करके पंजीकृत डाक के माध्यम से या फिर स्पीड पोस्ट के माध्यम से जो है आवेदन प्रस्तुत कर पाएंगे।